हाई फोक्स, तो ये वीडियो में डिस्कस करेंगे दो कंपनीज। आपकी ये दोनों जो कंपनीज है ये wealth management कंपनीज है। Wealth management जो है वो एक बहुत बड़ा इमर्जिंग सेक्टर देखने मिल रहा है और अगर आप इन कंपनीज के रेवेन्यूज़ देखोगे तो इन कंपनीज के जो रेवेन्यूज़ है बहुत फास्ट पेस पे इंक्रीज हो रहे हैं। अगर आप देखोगे पहले वेल्थ, पहली जो कंपनी जो हम डिस्कस करेंगे वो है Wealth First और जो दूसरी कंपनी है जो हम डिस्कस करेंगे वो है Nuvama Wealth Management. और फिर एट द एंड हम कंक्लूजन में कंक्लूजन पे आएंगे कि इन दोनों में से बेटर अपॉर्चुनिटी जो है वो किस में हमें देखने मिल रही है। तो पहले जो है Wealth First पोर्टफोलियो की बात करें तो पहले हम Wealth First पोर्टफोलियो की बात करते हैं तो इनके जो रेवेन्यूज़ है वो 55% से इंक्रीज हुए और ट्रेल बेस पे जो इनके रेवेन्यूज़ है वो 76% पे इंक्रीज हुआ है। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स आप अगर देख सकते हो तो 66% से इंक्रीज हुआ है। इसका मतलब ये है कि कंपनी को जो है ऑपरेटिंग लेवरेज मिल रहा है क्योंकि इसका जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है वो इसके रेवेन्यू से थोड़ा बहुत फास्ट पेस पे इंक्रीज हो रहा है। अब Wealth First के साथ ही हो क्यों रहा है पहले वो जान लो, आखिर इस कंपनी को ऑपरेटिंग लेवरेज मिल क्यों रहा है। वेल बेसिकली अगर आप Wealth First का मॉडल देखोगे तो Wealth First क्या है, एक वेल्थ मैनेजर है। ये I P Os वगैरह भी करता है, दूसरी सर्विसेज भी करता है, बट इनका जो मेन रेवेन्यू जो आता है वो wealth management से ही आता है। ये जो है इनकी दूसरी सर्विसेज है, ये fixed deposits, treasury bonds, direct bonds, direct equity, mutual funds, हर एक चीज़ के अंदर जो है ये इनके प्रोडक्ट्स है। इसके साथ साथ ये पोर्टफोलियो मैनेजमेंट सर्विसेज भी देते हैं। और सर्विसेज की बात करें तो ये asset research, equity research, retirement planning, treasury management, asset allocation, tax planning वगैरह, ये हर चीज़ जो है ये इनके सर्विसेज के अंदर आता है। I P Os वगैरह ये नहीं लेकर आता है। I confuse it with investment bank. ये सब जो फीचर्स है ये नुवामा के हैं। अगर आप ये सारे जो स्क्रीन पे जो दिख रहे हैं आपको फीचर्स, ये सारे जो फीचर्स है ये Wealth First के पोर्टफोलियो मैनेजमेंट के प्रोडक्ट्स और सर्विसेज है। फिर उसके बाद अगर हम बात करें तो ये जो कंपनी है बहुत फास्ट पेस पे अपना जो बेस है वो ग्रो करते जा रही है। पहले अगर आप Wealth First का कंपेयर करोगे तो Wealth First का जो बेस है रेवेन्यूज़ का वो बहुत ज़्यादा छोटा है अगर आप कंपेयर करोगे तो। तो उस तरीके से अगर हम देखें इस कंपनी को तो ये जो कंपनी है बहुत छोटी है, कुछ 1300 करोड़ की कंपनी है। तो इस कंपनी के अंदर ग्रोथ अपॉर्चुनिटी भी उतनी ज़्यादा है क्योंकि कंपनी जो है छोटी है, रेवेन्यू बेस भी छोटा है। तो हमें एक फास्ट पेस पे रेवेन्यू ग्रो होते हुए दिखेगी अगर कंपनी अच्छे से वर्क ऑन करेगी तो। और वैसे भी इस कंपनी का कॉस्ट टू इनकम जो रेशियो है वो कंपनी रिड्यूस करते जा रही है धीरे धीरे, तो इससे कंपनी को फ़ायदा हो रहा है और कंपनी को जो है ऑपरेटिंग लेवरेज देखने मिल रहा है। एक बार हम इंडस्ट्री की बात कर लेते हैं, अगर इंडस्ट्री में देखें तो इंडिया के अंदर अल्ट्रा एच एन आई और एच एन आई का जो सेक्टर है, अगर आप देखोगे तो अल्ट्रा एच एन आई और एच एन आई लोग जो है इंडिया के अंदर थर्टीन टू फोर्टीन परसेंट से इंक्रीज होते जा रहे हैं। फिर उसके बाद अगर आप देखोगे तो एफ्लुएंट जो है ट्वेल्व टू थर्टीन परसेंट कैगर पे इंक्रीज हो रहे हैं। और जो दूसरे लोग हैं जैसे कि इमर्जिंग एफ्लुएंट और मास मार्केट जिनका पोर्टफोलियो 50 लाख से कम है, जो कि बहुत मतलब पोर्टफोलियो मतलब in the sense I meant income, तो फिर उनका जो है वो एटीन, एट टू टेन परसेंट से ग्रो रहा है। तो मैक्सिमम ग्रोथ आपको अल्ट्रा एच एन आई और एच एन आई के अंदर देखने मिल रही है। और इसी चीज़ की अपॉर्चुनिटी ये Wealth First, Nuvama Wealth Management जैसी कंपनीज उठा रही है। अब बेसिकली मुझे एक बात बताओ, जैसे आपके पास पैसे मल्टीप्लाई होते जाते हैं, आपके पास बहुत ज़्यादा हैवी नेटवर्थ होती है, जैसे कि 42 करोड़ के ऊपर अगर आपकी नेटवर्थ है या 8 करोड़ के ऊपर भी आपकी नेटवर्थ है, तो आप तो आपका चाहोगे ना कि आपकी वेल्थ कोई मैनेज करे, इसे मल्टीप्लाई करते रहे या हर जगह इन्वेस्ट होते रहे, और इसके लिए आपको वेल्थ मैनेजर्स लगेंगे। और इंडिया के अंदर जो रिच, रिच पीपल है उनका जो रेशियो है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज होते जा रहा है, लोगों के पास पैसे और जल्दी आ रहे हैं। और इंडिया के अंदर जैसे कि अगर आप डेटा देखोगे तो rich people in the country are constantly increasing. तो इस तरीके से जो अल्ट्रा एच एन आई है और एच एन आई इस कंट्री के अंदर थर्टीन टू फोर्टीन परसेंट कैगर पे इंक्रीज हो रहे हैं। तो ये जो है wealth management कंपनीज के लिए एक अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी बन जाती है। दूसरी जो अपॉर्चुनिटी इन कंपनीज के लिए ये है कि अभी लोगों ने जो ट्रेडिशनल थॉट्स है जैसे कि बैंक्स और एफ डीज़ वो छोड़ दिए। मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि बैंक खराब है या एफ डी खराब है, ऐसा नहीं बोल रहा हूँ। ये एक अलग अलग फॉर्म के एसेट है, बट लोग आजकल जो है एसेट से ज़्यादा रिटर्न एक्सपेक्ट कर रहे हैं। मतलब लोग सोच रहे हैं कि इक्विटी में ही पैसे इन्वेस्ट करना चाहिए, या फिर एक और अभी नई चीज़ इंडिया के अंदर इरप्ट हो रही है जो कि है अल्टरनेटिव एसेट फंड। अब अल्टरनेटिव एसेट्स के अंदर आप अल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट्स करते हो, अल्टरनेटिव एसेट्स के अंदर जैसे कि रियल इस्टेट हो गया या आपके गोल्ड फंड्स हो गए, कुछ कुछ हेज फंड्स वगैरह होते हैं, तो इन अल्टरनेटिव एसेट्स वगैरह में आपके जो है इन्वेस्टमेंट चल जाते हैं और लोग जो है ज़्यादा रिटर्न के पीछे भाग रहे हैं। आजकल जितना मैंने देखा है कि लोगों की जो सेफ्टी सेफ्टी अगर आप देखोगे लोग जो रखते हैं इन्वेस्टमेंट के टाइम पे वो थोड़ा रिड्यूस हो चुका है। लोग फिक्स्ड डिपॉजिट्स और बैंक्स वगैरह के अलावा भी कुछ सोच रहे हैं, इसलिए अगर आप कनेक्ट करोगे डॉट्स तो आपको ये चीज़ें जो है ऑटोमेटिक देखने मिल जाएगी, क्योंकि कैपिटल मार्केट्स के अंदर कैपिटल इनफ्लो बहुत ज़्यादा हो रहा है। Mutual fund S I Ps are at all time high, तो इसके वजह से भी कैपिटल मार्केट के अंदर सबसे ज़्यादा इनफ्लो है। जैसे कि आप देखोगे कि एफ I I's ने बहुत सारा मार्केट के अंदर से पैसे निकाले थे, बट म्यूचुअल फंड की एस I P inflow इतनी ज़्यादा थी कि इंडियन मार्केट को थोड़ा भी फ़र्क नहीं पड़ा। तो ये सारी जो चीज़ें हैं अभी इंडियन मार्केट के साथ हो रही है। और पहले से जो इंडियन कैपिटल मार्केट है, मतलब आपका stock market, equity market, bond market जो है वो कॉन्स्टेंटली चेंज होते जा रहा है। तो ये एक पॉजिटिव बात है। दूसरा, इंडिया के जो लोग हैं उन्हें इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है कि कैपिटल मार्केट के अंदर क्या चल रहा है, उन्हें बस एक्स्ट्रा रिटर्न चाहिए। जितना मैंने नोटिस किया है कि लोगों को बस एक्स्ट्रा रिटर्न चाहिए, और यही अपॉर्चुनिटी जो है ऐसी जो कंपनीज होती है wealth management कंपनीज वो ले रही है। अब हर एक इंसान चाहेगा कि उसकी जो वेल्थ है वो मैनेज हो, क्योंकि एक कोई अल्ट्रा एच एन आई या एच एन आई इंसान है वो खुद तो नहीं बैठेगा ना अपनी वेल्थ मैनेज करते हुए। और अगर आप देखोगे तो इंडियन हाउस होल्ड के अंदर अभी जो इनकम है वो इक्विटी के अंदर जा रही है। अगर आप बैंक्स के भी डॉट्स कनेक्ट करोगे तो बैंक्स के अंदर डिपॉजिट्स कम हो रहे हैं। अब डिपॉजिट्स कम हो रहे हैं इसलिए बैंक के पास डिपॉजिट भी कम मिल रहे हैं। आरबीआई जो गवर्नर है, आरबीआई का जो गवर्नर है वो भी इस चीज़ से लेके कंसर्न है। तो ये सारे स्टॉक मार्केट में अगर आप डॉट्स कनेक्ट करते जाओगे तो आपको ऑटोमेटिकली एक बिग पिक्चर दिखने लगेगा कि आखिर चल क्या रहा है। तो ये सेक्टर के अंदर सबसे ज़्यादा अपॉर्चुनिटी है। अगर आप देखोगे तो म्यूचुअल फंड की जो ग्रोथ है इंडिया के अंदर 25.9% कैगर से हो रही है। इसके साथ साथ इक्विटी ओरिएंटेड स्कीम्स में 40.6% का ग्रोथ देखने मिल रहा है। तो इंडिया के जो कैपिटल मार्केट्स है उनके अंदर कांस्टेंट ग्रोथ इंक्रीज होते जा रहा है। और अल्ट्रा एच एन आई अगर आप देखोगे तो यूएस के अंदर आप यहाँ डेटा देख सकते हो कि यूएस के अंदर जो अल्ट्रा एच एन आई है वो मतलब ऑल ओवर द वर्ल्ड जितने भी अल्ट्रा एच एन आई है वो यूएसडी के अंदर कुछ थर्टी मिलियन प्लस डॉलर इनकी जो इनकम होती है उसके ऊपर आप उन्हें अल्ट्रा एच एन आई बोल सकते हो। तो ये अल्ट्रा एच एन आई जो है 2028 तक 2023 से मतलब फाइव ईयर्स के स्पैन पे एट परसेंट से ग्रो करेंगे, जो कि इज़ अ गुड नंबर। और इंडिया के अंदर आप देखोगे ना तो सिक्सटीन परसेंट से ग्रो होगा। तो मतलब अल्ट्रा एच एन आई और एच एन आई का अगर आप देखोगे तो ये तो एच एन आई और अल्ट्रा एच एन आई है, बट यूएस और इंडिया का अगर आप डेटा कंपेयर करोगे तो इंडिया के अंदर जो ग्रोथ देखने मिल रही है हमें वो और भी ज़्यादा फास्ट है। फिर उसके बाद अगर आप आके देखोगे तो एसेट अंडर, इनका जो एसेट अंडर मैनेजमेंट था ए यू एम, वो भी कॉन्स्टेंटली ग्रो करते जा रहा है। अगर आप नोटिस करोगे तो इनका एसेट अंडर मैनेजमेंट अभी छोटा है, ज़्यादा बड़ा नहीं है। हम ऐसे नहीं बोल सकते कि इनका जो एसेट अंडर मैनेजमेंट है वो बहुत बड़ा है। फाइव थाउजेंड फोर हंड्रेड करोड़ के आसपास इनका टोटल ए यू एम है, बट ये जो है कॉन्स्टेंटली ग्रो करते जा रहा है और कंपनी जो है ये कॉन्स्टेंटली ग्रो करते आई हुई है। फिर उसके बाद आप फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स वगैरह देख सकते हो कंपनी का, लेकिन मैं जो है कंपनी की ग्रोथ स्टोरी पे बिलीव करता हूँ ज़्यादा, मैं मॉडल समझता हूँ और गाइडेंस समझता हूँ मैनेजमेंट की, मैनेजमेंट जो है वो कंपनी के बारे में क्या बोल रहा है। तो इस कंपनी के कॉन कॉल की बात करें बेसिकली तो कंपनी का जो मैनेजमेंट है वो बोलता है कि इसका जो पेस, पेस ऑफ ग्रोथ है वो कुछ थर्टी परसेंट के आसपास रेवेन्यू ग्रोथ रहेगी। थर्टी टू फोर्टी परसेंट के बीच में हमें रेवेन्यू ग्रोथ जो है देखने मिल सकती है। तो उस हिसाब से इसको जो है ऑपरेटिंग लेवरेज मिलेगा। मतलब अगर ये जो कंपनी है वो थर्टी फाइव परसेंट से भी ग्रो करती है तो इसका जो ऑपरेटिंग लेवरेज है वो थर्टी सिक्स परसेंट या थर्टी सेवन परसेंट तो रहेगा, क्योंकि कंपनी जो है आर एम्स लेके आ रही है। अब wealth management में आर एम्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। आर एम्स मतलब होता है रिलेशनशिप मैनेजर, जो कि अगर आपका आर एम्स के साथ जितना अच्छा रिलेशनशिप होता है उतना ज़्यादा आपकी कंपनी के लिए बेटर होता है, क्योंकि उतना ज़्यादा क्लाइंट जो है आपकी कंपनी को स्टिक टू करते हैं। अगर आप Wealth First का भी देखोगे तो Wealth First के पास आर एम जो है ना बहुत ज़्यादा है। ज़्यादा मतलब अगर आप नुवामा से कंपेयर करोगे तो इसका बेस भी छोटा है, तो उस हिसाब से इसके पास आर एम्स कम है, बट क्लाइंट जो है Wealth First के पास रहना प्रेफर करते हैं। ये इसके पास बहुत सारे क्लाइंट है, आप देख सकते हो कि इनके जो विंटेज क्लाइंट है वो सिक्सटी सिक्स परसेंट है, मतलब over the ten years company के पास स्टे कर रहे हैं। इनका आर एम का जो है वो चर्न ओवर टर्न ओवर हमें देखने मिल रहा है आर एम्स के ऊपर। अब ये है क्योंकि इंडस्ट्री के अंदर बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ है, तो बहुत सारे जो पोर्टफोलियो मैनेजर्स होते हैं, दूसरे जो आर एम्स होते हैं वो अपनी पोजीशन जॉब्स वगैरह कॉन्स्टेंटली चेंज कर रहे होते हैं, बेटर अपॉर्चुनिटीज़ एक्सप्लोर कर रहे होते हैं, तो फिर उस हिसाब से थोड़ा बहुत हमें आर एम्स के अंदर डिफरेंस देखने मिल सकता है। बट क्लाइंट्स का जो चर्निंग है इस कंपनी के अंदर वो कम है, तो ये मुझे बात एक देख के बहुत अच्छी लगी। तो उसके बाद ये जो Wealth First मैनेजमेंट कंपनी है ये जो है कंप्लीटली कंज्यूमर सेंट्रिक है। ये क्या करती है कि अपने कंज्यूमर्स को ईजी लैंग्वेज में समझाती है कि इनके पोर्टफोलियो के अंदर इतने इतने रिटर्न्स है, ऐसे ऐसा ऐसा क्लासेस से इतने रिटर्न्स आएंगे और अगर कुछ दिक्कत हो गया तो ऐसा ऐसा इनका पोर्टफोलियो इंपैक्ट हो सकता है। तो क्लाइंट्स भी इनके पास रहना प्रेफर कर रहे हैं। अब वैल्यूएशन की बात करें तो वैल्यूएशन जो है कंपनी डिसेंट वैल्यूएशन पे अवेलेबल है। अगर आप चेक करोगे तो कंपनी की जो वैल्यूएशन है वो डिसेंट है, ना ज़्यादा एक्सपेंसिव है ना ज़्यादा चीप है। मतलब अगर आप पीयर से कंपेयर करोगे तो उस हिसाब से तो कंपनी की जो है डिसेंट वैल्यूएशन चल रही है। इसके दूसरे पीयर की बात कर लेते हैं Nuvama Wealth Management. अब जो है ये जो कंपनी बड़ा बेस होकर भी अच्छा खासा परफॉर्म कर रही है, मतलब Wealth First के लेवल पे ये जो कंपनी है वो परफॉर्म कर रही है। अब बेसिकली अगर आप देखोगे तो Wealth First खुद अपने जो रेवेन्यूज़ है वो कुछ फोर्टी फिफ्टी परसेंट पे ग्रो कर रहा है। हाँ, फिफ्टी फाइव परसेंट पे इन्होंने ग्रो किया Wealth First ने। तो नुवामा का अगर आप देखोगे तो नुवामा तो इनसे भी थोड़ा फास्ट है, नुवामा का ऑपरेटिंग लेवरेज देखने को मिल रहा है। अब नुवामा के जो है बेसिकली दो सेगमेंट्स है।
एक ही आपका अल्ट्रा एच एन है, इसमें भी एक है पब्लिक और दूसरा है प्राइवेट। ये ब्रोकरेज सर्विसेज वगैरह भी प्रोवाइड करते हैं और ये इनका पहले मेन था इन्वेस्टमेंट बैंकिंग का बिजनेस, फिर ये इन्वेस्टमेंट बैंकिंग से इक्विटीज़ के अंदर भी आ गए और अब जो है ये wealth management के अंदर भी आ चुके हैं। और wealth management के पास मतलब wealth management के अंदर एंटर करने के बाद इनका जो wealth management वाला सेगमेंट है वो सबसे बड़ा सेगमेंट हो चुका है। और अभी इन्होंने रिसेंटली एडलवाइस से एक पीएजी करके एक कंपनी है उसे एक्वायर किया था 2021 में, तो ये भी इनके रेवेन्यूज़ पे एक अच्छा खासा इंपैक्ट दे रहा है टोटल। अगर आप नुवामा को देखोगे तो नुवामा बेसिकली कंपनी जो है बहुत फास्ट पेस पे ग्रो कर रही है। नुवामा बड़ा बेस होते हुए भी फास्ट पेस पे ग्रो कर रही है, ये एक बड़ी पॉजिटिव बात मुझे देखने लगी। फिर उसके बाद अगर आप देखोगे तो नुवामा के दो सेगमेंट्स है, एक होता है Nuvama Wealth Management और दूसरा जो है वो नुवामा प्राइवेट है, जिसमें ये अलग अलग फैमिली ऑफिसेस बना के रखे अलग अलग फैमिलीज़ के लिए। और फिर मतलब वहाँ पे लोगों को जो है प्राइवेट सर्विस मिलती है, थोड़ी पर्सनलाइज बेटर सर्विसेज मिलती है। बट ये जो होता है ये सिर्फ अल्ट्रा एच एन आई लोगों के लिए अवेलेबल है और थोड़े बहुत एच एन आई के लिए, ज़्यादा लोगों के लिए अवेलेबल नहीं है। नुवामा के रिसर्च में भी नुवामा भी वही बोल रहा है, हर जो कंपनी है wealth management के अंदर, नुवामा हो गया, मोतीलाल ओसवाल हो गया, आपका Wealth First मैनेजमेंट हो गया, इसके साथ साथ आई सी आई सी आई सी आई सी आई सिक्योरिटीज है, ये जो कंपनीज होती है ये बेसिकली मुझे इनका सबसे बड़ा रिस्क लगता है कि ये जो कंपनीज़ है ये साइक्लिक कंपनीज होती है। मतलब जब कैपिटल मार्केट्स अच्छा परफॉर्म करेंगे तब लोगों के अंदर इन कंपनीज़ के अंदर इन्वेस्टमेंट पहुंच जाएगी, लोग ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करेंगे और फिर इसलिए इन कंपनीज़ के जो रेवेन्यूज़ है वो भी इतने फास्ट पेस पे ग्रो करते हैं। लेकिन जैसे ही अगर स्टॉक मार्केट जो है नीचे जाने लगेगा, साइकिल चेंज होने लगेगा धीरे धीरे, बट जो कि मुझे नहीं लगता अब इंडिया के अंदर पाँच छः सालों के अंदर आएगा, क्योंकि इंडिया जो है कॉन्स्टेंटली बुल मार्केट के अंदर चल रही है, एस I P का इन्फ्लोज कंटिन्यूसली इंक्रीज होते जा रहा है, बैंक्स के डिपॉजिट कम होते जा रहे हैं, लोगों के अंदर स्टॉक मार्केट का नॉलेज बढ़ रहा है, अवेयरनेस बढ़ रहा है, और भले ही अवेयरनेस बढ़ नहीं रहा है, लोग जो है कॉन्स्टेंटली इन्वेस्ट करते जा रहे हैं कि फोमो क्या रहा हो। तो ये सब चीज़ें जो है अभी इंडिया के अंदर चल रही है। अगर आप यूएस से इंडिया को कंपेयर करोगे तो इंडिया का जो इन्वेस्टमेंट है इक्विटी के अंदर यूएस से तो बहुत ज़्यादा कम है। तो अभी इंडिया के पास बहुत ज़्यादा स्कोप है, क्योंकि इंडिया का जो जीडीपी अगर आप ग्लोबली दूसरे कंट्रीज से कंपेयर करोगे तो बहुत फास्ट पेस पे इंक्रीज हो रहा है। इंडिया की तो ग्रोथ स्टोरी आप सबको ही पता है, इसलिए आप लोग जो है इंडियन स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट कर सकते हो, क्योंकि इंडियन स्टॉक मार्केट में जितनी ग्रोथ स्टोरी है उतनी और किसी भी कंट्री के साथ नहीं चल रही है फिलहाल तो। फिर उसके बाद अगर आप देखोगे तो इंडिया का जो वेल्थ टू जीडीपी है जो कि 4.5x है और मैच्योर मार्केट में 6.5x है, तो इंडिया के अंदर अपॉर्चुनिटीज़ तो अभी भी है। अब आर एम्स वगैरह की इसमें बात करें तो इनका पहले रेवेन्यूज़ का देख लेते हैं कि इनका जो ई यू एम है वो पिछले 10 साल के अंदर कितना ग्रो कर रहा है। अगर आप देखोगे नुवामा का देखोगे तो नुवामा का, का जो ई यू एम है वो अभी कुछ 7000 करोड़ के आसपास है और कंपनी का जो प्लान है कि वो इसे इंक्रीज़ करके और 3500 या 4000 से इसे और इंक्रीज़ करेगी, मतलब 44% से तो कंपनी अपना ई यू एम इंक्रीज़ करने का प्लान करे even at this big base, जो कि मुझे एक बहुत पॉजिटिव बात लगी। फिर उसके बाद अगर आप रेवेन्यूज़ देखोगे तो रेवेन्यूज जो है कंपनी के 60% से इंक्रीज हो रहे हैं, कंपनी को ऑपरेटिंग लेवरेज भी मिल रहा है क्योंकि कंपनी का जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है वन थर्टी थ्री परसेंट से इंक्रीज हो रहा है। एक और चीज़ कॉस्ट टू इनकम मैंने नोटिस की कि कॉस्ट टू इनकम मैक्सिमम आपके wealth management फर्म से उसके अंदर रिड्यूस होते जा रहा है। अभी आप इसमें भी देखोगे तो फोर्टीन परसेंट से कॉस्ट टू इनकम जो है वो रिड्यूस हो चुका है और आपकी जो Wealth First है उसके अंदर भी इलेवन परसेंट से कॉस्ट टू इनकम रिड्यूस होती है। तो ये कुछ पॉजिटिव साइंस दिख कर आ रहे हैं हमें कंपनीज़ के अंदर। फिर अगर आप रिटर्न ऑन इक्विटी नोटिस करोगे तो रिटर्न ऑन इक्विटी भी जो है इन कंपनीज़ का इंक्रीजिंग ट्रेंड के अंदर चल रहा है, क्योंकि कंपनीज़ का जो रिटर्न ऑन एसेट्स है वो इंक्रीज हो रहा है और इनका लेवरेज जो है वो कॉन्स्टेंट है। आप आर ओ डिकम्पोजिशन करते आना चाहिए या नहीं आ रहा है तो कमेंट्स में बता दोगे। फाइनेंशियल मैट्रिक्स पे अगर आपको वीडियो चाहिए तो बता देना, तो उस पर भी हम बता देंगे कि कैसे स्टॉक्स वगैरह एनालाइज करते हैं, किस तरीके से हमारा माइंडसेट होना चाहिए। बेसिकली आपको कंपनी ट्रैक ही करनी चाहिए मैक्सिमम, बट स्टिल आपको क्या माइंडसेट रख के अलग अलग इंडस्ट्री की जो कंपनीज है वो ट्रैक करनी होती है। फिर उसके बाद अगर हम देखें तो नुवामा का जो कॉस्ट है वो कॉन्स्टेंटली रिड्यूस होते जा रहे हैं और मैनेजमेंट टारगेट दिया है कि हम जो मैनेजमेंट का जो कॉस्ट है वो और ज़्यादा रिड्यूस करते जाएंगे। अब इनका रेवेन्यूज़ एक्सपांड होगा तो ऐसा नहीं है कि कॉस्ट जो है वो कॉन्स्टेंट रहेंगे, कॉस्ट भी इंक्रीज हो गए, लेकिन रेवेन्यूज़ जिस पेस पे इंक्रीज हो रहा है और इनका प्रॉफिट जिस पेस पे इंक्रीज हो गए उस पेस पे इनके कॉस्ट इंक्रीज नहीं होगी, जो कि एक पॉजिटिव बात है। फिर उसके बाद अगर और कुछ नहीं छोड़ा है तो हाँ, अब मैनेजमेंट जो है इसकी जितनी भी गाइडेंस है नुवामा के अंदर मैंने एक और चीज़ नोटिस की। अब Wealth First का तो कॉन कॉल होता नहीं है, अभी इनका कुछ पहला कॉन कॉल होने वाला है, अभी जितना मैंने पढ़ा है अभी कुछ थोड़े टाइम में इनका कॉन कॉल होने वाला है ट्वेंटी सेवन सितंबर को। नुवामा जो है जितना मैंने देखा कि नुवामा जितने भी गाइडेंस देता है वो सारी फॉलो करता है। कंपनी का जो मैनेजमेंट है वो रिलायबल है क्योंकि ये सारी अपनी गाइडेंसेस जो है वो फॉलो करता है। फिर उसके बाद अगर आप देखोगे तो आर ओ ई जो है इंक्रीजिंग ट्रेंड में जा रही है। आपको कभी भी आर ओ ई का स्टेबल नहीं नंबर नहीं देखनी चाहिए, आपको देखनी चाहिए कि आर ओ ई जो है किस तरीके से इंक्रीजिंग ट्रेंड के अंदर चल रही है। फिर उसके बाद अगर आप देखोगे तो कंपनी के पास one thousand one hundred fifty R Ms है। कंपनी और भी अपने कंपनी के अंदर आर एम्स लेके जा रही है। आर एम्स के अंदर नुवामा भी सेम ही चीज़ बोल रहा है कि आर एम्स के अंदर चर्न ओवर रेट है, चर्निंग देखने मिल रही है आर एम्स के अंदर। बट दिक्कत वही है कि इंडस्ट्री के अंदर अपॉर्चुनिटी, ऐसे ये दिक्कत नहीं है, बट इंडस्ट्री के अंदर अपॉर्चुनिटीज़ भी बहुत ज़्यादा है, तो बहुत से जो आर एम्स है वो दूसरी अपॉर्चुनिटी एक्सप्लेन कर रहे हैं। तो अब दिक्कत क्या आ जाता है कि आर एम्स रिड्यूस हो रही है, सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम क्यों होता है कंपनीज़ के लिए, क्योंकि बेसिकली अगर आपका आर एम इंक्रीज हो रहा है तो कोई बहुत अगर ultra H N I client है, एच एन आई क्लाइंट है, वो उन आर एम्स के साथ उनका बहुत अच्छा रिलेशनशिप बिल्ड हो जाता है। तो अगर आर एम्स कंपनी चेंज कर लेंगे तो ये भी जो क्लाइंट्स वगैरह है ये भी सोच सकते हैं कि भाई हम कंपनी जो है वो चेंज कर लेंगे। तो उस पर नुवामा का मैनेजमेंट बोलता है कि ये प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है कि वो हर चीज़ अपनी कंपनी की दूसरे कंपनी के अंदर शिफ्ट कर दे, दूसरे एसेट मैनेजमेंट या wealth management फर्म के अंदर शिफ्ट कर दे। नुवामा जो है प्राइवेट वेल्थ के अंदर अल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट्स के लिए भी सॉल्यूशंस दे रहा है बहुत ज़्यादा अपने अल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट्स, बट ये इतना फास्ट पेस ग्रो पे ग्रो नहीं कर रहा है। अगर आप अल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट्स का कंट्रीब्यूशन देखोगे तो इंडिया के अंदर अल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट्स का कंट्रीब्यूशन जो है बाकी यूएस वगैरह से देखोगे तो बहुत ज़्यादा कम है। तो ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी जो है कंपनी के मैनेजमेंट को दिख के आ रही है। तो बाकी इन दोनों का अगर मैं डायरेक्ट कंपैरिजन करूँ तो नुवामा और Wealth First मैनेजमेंट जो है दोनों डिसेंट कंपनीज है, दोनों डिसेंट पेस पे ग्रो हो रही है। नुवामा मुझे थोड़ी सी ज़्यादा बेटर कंपनी लगी क्योंकि नुवामा जो है फास्ट पेस पे इंक्रीज हो रही है, इवन तो इसका बेस बड़ा है, और wealth management वही वाले पेस पे ग्रो हो रही है जितना नुवामा पे ग्रो हो रहा है। और ये सारी कैपिटल कंपनीज, कैपिटल मार्केट वाली जो कंपनीज है उसके अंदर ग्रोथ आपको देखने मिलेगी। अगर आप नोटिस करोगे तो सी डी एस एल के अंदर भी अच्छा खासा ग्रोथ देखने मिल रहा है। सी डी एस एल के जो रेवेन्यूज़ है वो भी सिक्सटी थ्री परसेंट पे इंक्रीज हो रहा है। अगर आप पढ़ोगे सी डी एस एल को जाके तो सी डी एस एल को भी पढ़ लेना। सी डी एस एल भी मुझे एक बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग कंपनी लगती है क्योंकि जितने भी आप डीमैट अकाउंट्स वगैरह ओपन करते हो, ये सारे सी डी एस एल के पास सेव रहते हैं। बाकी जो दूसरे जो आर टी एस वगैरह होते हैं वो भी फीस देते हैं सी डी एस एल को। तो सी डी एस एल का जो मॉडल है मुझे बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगता है और पूरे कंट्री के अंदर आप देखोगे तो सी डी एस एल का एन एच डी एल से बहुत ज़्यादा सी डी एस एल के पास डिपॉजिट्स है, क्लाइंट्स है। तो फिर उस हिसाब से मुझे सी डी एस एल कुछ ज़्यादा एक बेटर प्ले लगता है और वैसे भी एन एच डी एल तो लिस्टेड नहीं है। तो सी डी एस एल अब एक रिकमेंडेशन इस वीडियो के अंदर जो भी स्टॉक्स लिए हैं, जो भी स्टॉक्स के नाम लिए, ये कोई इन्वेस्टमेंट रिकमेंडेशन नहीं है। ये सिर्फ आपके नॉलेज के लिए, ये आपको समझने के लिए कि कंपनी का जो स्टॉक मार्केट के अंदर कंपनीज का जो एनालिसिस होता है वो क्या बेसिस पे होता है और आपको क्या बेसिस पे अलग अलग कंपनी को एनालिसिस करना चाहिए और इसके साथ साथ आपको कंपनी के बारे में समझाने के लिए ये वीडियो बनाया गया है। तो ये चीज़ ध्यान रखना, बार बार लिखना मत कि भाई आपने ये नहीं दी, डिस्क्लेमर नहीं दिया। तो ये सब बातें होती रहेगी। फिर इन दोनों कंपनीज का फाइनल अगर मैं डिस्क्लेमर दूँ तो मुझे नुवामा थोड़ी ज़्यादा बेटर लगती है। स्टॉक प्राइस पे मत जाना, आप इनको अगर फॉरवर्ड पी पे देखोगे तो नुवामा और Wealth First का मुझे सेम ही वैल्यूएशन दिख कर आ रहा था। और दूसरी जो मोतीलाल ओसवाल है, अगर आप देखोगे तो मोतीलाल ओसवाल भी इनके ही लेवल की कंपनी है। बेस थोड़ा बड़ा है मोतीलाल ओसवाल का, बट कंपनी तो इनके ही लेवल की है। तो इसके अंदर भी इंक्रीज देखने मिल रहा है। तो सारी कैपिटल मार्केट की जो कंपनीज है, कैपिटल एसेट मार्केट की, वो सारी अच्छी परफॉर्म कर रही है। और आप मोतीलाल ओसवाल का पी अगर देखकर सोचो कि मोतीलाल ओसवाल बहुत सस्ते में मिल रहा है तो मुझे इसे उठा, उठा लेना चाहिए, ऐसा नहीं है कि इनके अंदर कुछ अदर इनकम का गेन है बहुत ज़्यादा अभी रिसेंटली जो कि इनके साथ हुआ है, तो इसके वजह से इनके जो रेवेन्यूज़ है इतने ज़्यादा इन्फ्लेटेड लग रहे हैं और इसका जो पी है वो इतना ज़्यादा रिड्यूस हो रहा है। बाकी मोतीलाल ओसवाल भी वही थर्टी टू फोर्टी के बीच के पी में ही है, तो एकदम ज़्यादा इसे अंडर वैल्यूड स्टॉक मत समझना। फिर बस वही है कि wealth management firms के अंदर बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटी देखने मिल रही है। मुझे तो ये सब कंपनी सेम ही लगती है, Wealth First हो गया, बट Wealth First के अंदर एक अपॉर्चुनिटी है कि कंपनी जो है सिर्फ थर्टीन थाउजेंड करोड़ की है, तो इसे थर्टीन थाउजेंड करोड़ से थर्टी थर्टीन हंड्रेड करोड़ से थर्टीन थाउजेंड करोड़ पे जाने के लिए ज़्यादा टाइम नहीं मिलेगा, नहीं लगना चाहिए, ऐसी मेरी एक्सपेक्टेशन है। अब देखते हैं क्या होता है। अब मुझे तो ऐसे कंपनीज अगर आपके पास है, फॉर एग्जांपल अगर आपके पास मोतीलाल ओसवाल या फिर नुवामा एडेड है तो आप सोच सकते हो Wealth First को कंसिडर करना। बाकी ये जो तीनों कंपनीज है तीनों भी इक्वल लगी तो आप किसी को भी कंसिडर कर सकते हो। मतलब कैपिटल मार्केट की कंपनी आपके पोर्टफोलियो में होनी तो चाहिए मोस्ट ऑफ द केसेस में, क्योंकि ये जो है एक एक्सपांडिंग इंडस्ट्री और इंडिया के अंदर जो है कैपिटल मार्केट का एक्सपांशन भी बहुत फास्ट पेस पे हो रहा है। तो इस वीडियो को इतना ही रखते, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, कंटेंट अच्छा लगा तो चैनल सब्सक्राइब कर देना। Thank you for watching.